इस वीडियो में मैं सी ए Examination form आपको लाइव भर के बताऊंगा और जो प्रोसेस में चेंज हुआ है वो भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले गूगल ओपन करना है और गूगल पे सर्च करना है ICAI.org। इस पर क्लिक करने के बाद इंस्टीट्यूट की ऑफिशियल साइट ओपन हो जाएगी और ये इंटरफेस आपको दिखेगा। इसको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करने पे सेल्फ सर्विस पोर्टल वाला ऑप्शन आएगा, इस पर अपन को क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यूज़र आईडी और पासवर्ड आपसे मांगे जाएंगे। यूज़र आईडी में आपको अपने registration number C R O N R O जो भी है वो टाइप करके at the rate I C I dot O R G लगाना है, जो कि यहाँ पे भी उसका फॉर्मेट दे रखा है। और पासवर्ड में जो आपने पासवर्ड सेट किए होंगे साइन अप के टाइम, और अगर आप फर्स्ट टाइम है तो ये नीचे पे नीचे क्लिक हेयर का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ जाके आप अपने यूज़र आईडी और पासवर्ड बना सकते हैं, जिसमें आपकी बेसिक इन्फॉर्मेशन ही मांगी जाएगी। लॉगिन करने के बाद सेल्फ सर्विस पोर्टल ओपन हो जाएगा और ये पॉपअप आएगा, इसको ओके करेंगे और सेल्फ सर्विस पोर्टल पे लॉगिन करने के बाद आपको ऐसा इंटरफेस नज़र आएगा। अब इसमें एग्ज़ाम फंक्शन वाला जो आइकॉन है उस पर क्लिक करेंगे। उस पर राइट हैंड साइड में अब आपको next icon register for exam दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। CA Final या इंटरमीडिएट का Exam Form भरने के बाद इसके बाद फाइनल, मैं फाइनल का कर रहा हूँ तो फाइनल एग्जाम, एग्ज़ाम रजिस्ट्रेशन, और अगर आप इंटरमीडिएट का फॉर्म भर रहे हो तो इंटरमीडिएट एग्ज़ाम रजिस्ट्रेशन लिखा आ जाएगा। इस यहाँ पे थोड़ा सा आपका टाइम लेगा। इसको पॉपअप को I have read and understood all the guidelines पे चेक मार्क करेंगे और ओके कर देंगे तो ये पॉपअप हट जाएगा अपने आप। यहाँ पे आपके फोटोग्राफ और सिग्नेचर देख आएंगे पर्सनल डिटेल में, तो आपको ये मैच कर लेना है। अगर मैच नहीं हो रहा तो आप इनको फोटोग्राफ और सिग्नेचर को चेंज करना चाहते हो तो होम पेज पे जाके स्टूडेंट फंक्शन वाला आइकॉन आएगा, उसमें स्टूडेंट मॉड्यूल और प्रोफाइल एडिट फॉर्म में जाके बेसिक इन्फॉर्मेशन और ये सब चीज़ें वहाँ जाके चेंज कर सकते हो। और नीचे इस पे फोटो साइन आपके एकदम करेक्ट हैं तो यस पे क्लिक करके ओके कर देंगे। जैसे ही यस पे क्लिक करेंगे तो आपकी student detail, last known contact detail ये सब आ जाएगी, जो अपन को अच्छी तरह से एक बार मैच कर लेना है, एज पर रिकॉर्ड ही है ना। और अगर इनमें कुछ चेंज करना है तो वो मैं आपको बता चुका हूँ, स्टूडेंट फंक्शन पे जाके एड चेंज कर सकते हैं। लास्ट नॉन करस्पॉन्डेंट एड्रेस सब कुछ चेक करने के बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे और अब सेकंड टैब ओपन हो जाएगा, क्वालिफिकेशन डिटेल। तो यहाँ पे सबसे पहले कोर्स डिटेल आएगी, करंट कोर्स। अगर फाइनल में हो, आप फाइनल का Exam Form भर रहे हो तो फाइनल इंटर का भर रहे हो तो इंटर आ जाएगा यहाँ पे, और आगे ये एक कोड है जो ऑटोमेटिक ही पिक हो जाएगा, और मंथ और ईयर ऑफ एग्जामिनेशन कौन सा अटेम्प्ट में वो आ जाएगा, और एक आगे है प्रोविजनल फ्लैग, तो ये मोस्ट प्रोबेबली सबके एन ही आएगा। अगर किसी के वाई आ रहा है तो वहाँ नीचे रीजन दे रखा होगा, अगर वो एग्ज़ाम देने के लिए एलिजिबल नहीं है या उसकी आर्टिकलशिप में अब कंप्लीट नहीं हुई अभी टाइम है तो उस उस केस में यस आता है, वो जो मतलब एग्ज़ाम नहीं दे सकता उस केस में यस आता है, अदरवाइज ये नो ही मिलेगा आपको एन। तो यहाँ पे कुछ छेड़ना नहीं है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आर्टिकलशिप डिटेल आएगी, जिसको भी अपन अच्छे से चेक करेंगे एक बार सब कुछ सही तो है ना, इंफॉर्मेशन, ट्रेनिंग डिटेल। इसके बाद सीए क्वालिफिकेशन डिटेल आ जाएगी, जिसमें आपके फाउंडेशन, इंटरमीडिएट और फाइनल में भी अगर ग्रुप हो रहा है कोई क्लियर तो उसकी डिटेल सब कुछ आ जाएगी आपको, और ये एक बार चेक कर लेनी है इसमें, ये ऑटोमेटिक ही पिक होगी। और नीचे आएगा do you have any valid paper exemption, yes, तो उसके नीचे ऑप्शन आ जाएगा ईयर और मंथ कौन कौन से अटेम्प्ट में आई थी, रोल नंबर आ जाएंगे आपके, और जिस सब्जेक्ट में है उसके आगे मार्क्स लिखे हुए आ जाएंगे एग्जेम्पशन के, और ये भी ऑटोमेटिक ही पिक होगी इन्फॉर्मेशन, इसमें कोई चेंज नहीं करना है। हाँ, ये सब कुछ ऑटोमेटिक ही पिक होगी। इसके बाद सब कुछ इन्फॉर्मेशन चेक करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अपन को एग्ज़ाम सेंटर और फ़ी डिटेल दी हुई है। सबसे पहले मीडियम डिटेल आएगी, आपको जो मीडियम ऑप्ट करना है, हिंदी इंग्लिश वो ऑप्ट कर लेंगे। उसके बाद सेंटर डिटेल आएगी। सबसे पहले exam applied group one, both group, group two, जो भी आपने आगे सेलेक्ट किया था वो आएगा। उसके बाद आएगा रीजन, रीजन में आपको सेलेक्ट करना है नॉर्थ, साउथ, सेंट्रल। इसके बाद आएगा एग्ज़ाम स्टेट। एग्ज़ाम स्टेट में अपन को जहाँ अपना सेंटर लेना है वो कौन सा स्टेट है, जैसे मैंने राजस्थान यहाँ पे पिक किया है, राजस्थान स्टेट। इसके बाद एग्ज़ाम सिटी, जिस सिटी में आप सेंटर लेना है एग्जामिनेशन का, यहाँ पे पिक कर लेता हूँ जयपुर। और इसके बाद है फ़ी, अगर सिंगल ग्रुप भर रहे हो तो अट्ठारह सौ रुपये और बोथ ग्रुप भर रहे हो तो I think thirty three hundred है उसकी फ़ीस। इसके बाद आएगा सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर आर्टिकलशिप, तो आपकी सेल्फ डिक्लेरेशन पे I agree करना है। बाद आएगा self declaration for advance I C I T S S course, इसको भी I agree करना है। और लास्ट में सेल्फ डिक्लेरेशन, इसको भी I agree करना है। I agree पे चेक मार्क करने के बाद इसको सबमिट करना है। Do you want to submit your final exam form, okay. और इसके बाद आपके पास पेमेंट का गेटवे आ जाएगा। अब आप इससे Paytm, PhonePe, UPI, debit card, credit card किसी से भी पे कर सकते हो। पेमेंट प्रोसेस हो रही है, मोबाइल में एक ओटीपी आएगा। ओटीपी सबमिट करने के बाद पेमेंट प्रोसेस कम। और जब आप फॉर्म भरोगे तो आपको एक ये एरर दिखेगी, योर एप्लीकेशन फॉर्म नंबर है हैज़ ऑलरेडी बीन सबमिटेड। तो इस केस में क्या करना है अपन को, इस केस में एक स्टेटस जाके चेक करना है इसका। वैसे तो जब ये लास्ट टाइम मैंने फॉर्म भरा था उसमें भी आई थी, बट मेरा स्टेटस सक्सेसफुल आ रहा था। तो मैं अभी फिर से जाके चेक करूँगा और वो कैसे चेक करना है, बैक आएंगे सेल्फ सर्विस पोर्टल पे और उसमें सबमिट पेंडिंग फॉर्म पे क्लिक करेंगे और जो फर्स्ट आइकॉन आ रहा है उस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर देख, यहाँ पर देखें नवंबर 23 के लिए जो मैंने Examination form भरा था उसका पेमेंट स्टेटस एस आ रहा है। एस का मतलब सक्सेस, अगर यहाँ पे एफ आता है तो फेल, उस केस में आपको फिर दोबारा प्रोसेस करना पड़ेगा उसमें। और पी आ रहा है तो पेंडिंग, और पेंडिंग के केस में आपको 2-3 दिन वेट करना है। और यहाँ पे पेमेंट स्टेटस एस लिखा आ गया, इसका मतलब सक्सेसफुल है। और हम एक्शन में जाके सॉफ्ट कॉपी डाउनलोड कर सकते हैं इसकी Examination form की। अगर Examination form से रिलेटेड आपके कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं।